पेड हमेशा रहे हैं ये युनिवर्स हमेशा रहा है और जबकि धारणाए डेफिनिशन्स भगवान की हमेशा बदलती रही हैं तो अगर हम गौड को कॉंस्टेंट के रूप में देखना चाते हैं और इसे एक माध्य मनाना चाते हैं आपसी भायचारेगा आलमी तो क्या पैंथिजम इसका एक सॉलूशन नहीं है बैसार में सवाल पूछा कि युनिवर्सल ब्रेदर हुड हम सिर्फ इंसानों तक मेहदूद रहे हैं क्या जानवर में जान नहीं है और ये भगवान को हमने खुद बनाया ताके आलमी भायचारा रहे लेकिन क्या पैंथि मेहदूद सिर्फ मेहदूद इनसानों तक क्यों जानवर पेड़ पोदों को क्यों नहीं लिया गया दूसा सवाल क्या पैंथियर्द मिसका सलूशन नहीं है पहले सवाल का जवाब कि यूनिवर्सल ब्रेदर हुड आलमी भायचारा के अंदर हम बाकी जीवित चीजों को क् अगर लेंगे तो जीना ही मुम्किन नहीं है अगर हम लेंगे बाकी जीवित चीजों को हम आलमी भायचारे में लेंगे तो आपको यहां खड़े रहना भी मुम्किन नहीं है पांच मिनिट तक क्यों मैं बोलूगा ठीकि मैं डॉक्टर हूँ भायचारा का एक उसूल है कि दूसरे भायचा का कतल मत करो उसूल है कि नहीं ठीक है आप सांस ले रहे अभी सांस ले ना आप जब सांस लेते लाखों जम्स का कतल कर रहे हैं आप कैसे भायचारा है लाखों लोग का कतल कर रहे जीने के लिए यह कैसा भायचारा है तो इसल भाई चारे का डेफिनिशन जरा हम बराबर तोर से समझ ले फिर हम डिसकस करें क्योंकि अगर आप कहें कि हर जीवित चीज मेरे भाई है तो आप भाई चारे के खिलाफ कोई भाई चारे में ये नहीं है कि दूसरों का कतल करो अपने आपको जिन्दा रखने के लिए कभी भी इसलाम में ये नहीं कहा गया है कि दूसरों को दबा हो अपने आपको उंचा करने के लिए और मैं अल्ला के रसूल के एक मिसाल दूँगा आपको अल्ला के रसूल फरमाते है आप जब देखते है एक खजूर का दर्खत पाम ट्री वो एक मुमिन की मिसाल है मुस्लिम की मिसाल है तो सहाबा सोचते हैं इसका क्या मतलब क्यों एक खजूर का दर्खत पाम ट्री को मुस्लिम कह रहे समझ में नहीं उनको आज हम जानते हैं कोई भी पेड़ पौदे जब भी बढ़ते उपर वो क्या करते है आजू बाजू पेड़ को हटाते हैं फिर ही बढ़ते हैं नीचे जाते हैं अपने पौदों को रूट्स को एक्सपैंड करते हैं इसलिए आप देखेंगे मुनसिपैल्टी क्रैक्स को तोड़ती है मजबूत करें क्यों वो पेड़ बढ़ता है तो क्रैक हो जाता है फिर से टाईल लगाते हैं जितना पौदा बढ़ता है जितना पेड़ बढ़ता है उतना आजू बाजू नु wavelengthsान करता है एक वाहिद दरख्थ है पामटृ जो जतना उचा जाता है दूरे को नुक्सान नहीं गुमते नहीं अगर आप अपने आपको बड़ा बढ़ने के लिए दूसरों को दबाएंगे ये मुस्लिम नहीं तो अगर मैं मानूं आपकी बात को कि हर जीवित इन्सान को भाई चारा करूं तो मुझे जीने का हक इस नहीं किसी और जीने का हक नहीं है लेकिन उसका मतलब य नहीं कि हम दूसरे जीवित लोग को तकलीफ पोचाएं जान बुचके इसलिए इसलाम में जब मुहम्मद सल्लाव सल्लम पेगाम दिये अरब देशों में अरब मुमालिक में तो लोग ने का ये कैसा इन्साने जब अल्ला के रुसन ने का कि उंट के अपर ज्यादा वसन मत दालो हराम हैं गोडे को ज़्यादा तकलीफ मत दो तो लोग कहने लगे ये तो अभी इंसानों की उकूक की बात कर रहाता अभी जानवरों की उकूक की बात कर रहा है अल्ला के रसूल फरमाते हैं जब एक शक्स आग उगाता हैं अग को बुचाओ क्यूँ उद्धर चिटिया मर रहे हैं उसका मतलब जान बूच के कोई भी जीवे चीज़ को मारना हराम हैं सिर्फ अजाने में इजादत है या जिसकी इजादत खुदा ने आपको दी है जिसकी इजादत दिये खुदा ने मिसाल के तोर पे मनुस्मिती में चैप्टर नमबर पांच श्लोका नमबर 30 में लिखा है कि खुदा ने कुछ जानवरों को बनाएं खाने के लिए और किसको खुराग बनने के लिए अगर वो खाने वाला जानवर दूसरे जानवर को खाता है जिसको खुराग के लिए बनाया है तो कोई गुदा नहीं है अगर आप उस जानवरों के खतल करते हैं जो खानी के लिए बनाये गया है तो आप गुझा नहीं कर रहे हैं अगर उस जानवरों के लिए उसका मतलब हमें किसी को तकलीफ नहीं देना चाहिए लेकिन अगर अंजाने में चलते चलते चीटी मर गई तो आप बार चले ले सकेंगे आप सास लेंगे जर्म तो अल्ला ताला ने जर्म को पैदा किया है मरने के लिए आम तोर पे तो आप गुनेगार नहीं मालों कुछ जैन लोग माक्स पिंते तो भी मरते पानी को उबालते उबालने से मार रहे उबालने पानी पिके फाइदा क्या अंदर मानने के बदले भार मान रहे क्या फाइदा एँ मुम्किन ही नहीं है लेकिन जान बूच के कोई जानवर को और एक मिसाल दूँगा हमारे खतीम जुम्हा नमास पढ़ाई थे कल डॉक्टर उत्मान उनने अपने खुद्बे में मिसाल दी थी क्या एक आउरत थी जो बहुत बहाया थी क्या कहींगे जो आम तोर पे लोगों की जीनत थी मैं लफ उर्दू दरा मेरे कमजोर है मैं किसी को ठेसने पोचाना जाता इंगलिश में कहेंगे not with a good character बाज़ारी आउरत दरा मैं ऐसे लफ ने इस्तमाल करना चाहते हैं किसी को छोड़ पोचे तो बाज़ारी आउरत थी जो बहुत गुना करती थी लेकिन एक वक्त एक कुट्य को पानी पिलाया तो अल्ला के रेसुलruit फरमाते हैं सिर्फ वो एक अच्छे अमल के वज़े से खुदा ने उसे जननत में दाला बाजारी आउरत गलत काम करती है जिना करती है एक आमाल क्या कि एक कुटे को पानी दी इनसान को ने कुटे को और अल्ला उसे जन्नत में जालता है दूसरी तरफ एक अच्छी आउरत नेका उरत लेकिन एक बिल्ली को बंद करती है चेंड करके रखती है उसकी आजादी को कैद करती है अल्ला ताला उसको जन्न में जालता है नर्क में जालता है इसे कहते है जानवरों के हुकुक मतलब जानवरों के भी हुकुक इसलाम में है अल्ला के रुसुल फर्माते हैं कि चिडिया की जान भी मतलो बिना वजे चिडियां स्पैरो अब पढ़ेंगे कुरान में और हदीस में कई इसके पर लक्षर तो इसलिए हम मानते हैं के जीविच चीज का हमें एथराम करना चे उसके रूल डेगुलिशन है बोलेंगे सब जीविच चीज मेरे भाई है नहीं सब भाई नहीं अब कुछ लोग इतना करते कुटे के पीछे हर मैंने लाक रूपया करचा करते अरे गरीब लोग मर रहे लाक रूपये से दस घर हर मैंने लाक रूपया अपने पूडल के उपर डालते हैं लाक रूपये से क जानवर की खदर करो इतना कदर मत करो कि उसके आद में चेन डालो सोने की यह करो यह खाना लेका आओ खाना लेका आते लाग रुपेगा आप समझे ना तो इतना मत इस्टराफ करो इसलाम के ने से कहा गया है कि भाई चारा जो मनें दिक्र किया बड़ जानवरों को भी देख हो गया आप कहते हैं कि पैंथियेजम सब को खुदा मानना इसका जवाब है उसका जवाब में कहा था हमारे भाई जो आउतार सिंग थे ना उसने कहा था पैंथिये सब कुछ खुदा है सब कुछ खुदा है इससे क्या होता है कि सब कुछ खुदा है मतलब अगर आप सब को خدا مانتے, चौर को भी खुदा मانتے, हुदा का मतलब उसका कहना मानना, मराबर करने, उसकी इज़त करना, उसकी असकी अबादत करना, वो जो कहते है उसकी बात मानना, तो आप अगर ओष्आ को खुदा बोलेंगे, वो भर लेंगा चोड़ी उसकी इबादत करना चाहिए और यह जो फिलोसफी है यह फिलोसफी जो आप बोल डिकी दर से आई इसे कहते एंत्रोपॉर्फिजम क्या कहते एंत्रोपॉर्फिजम मतलब गॉड ने हर चीज़ की शकल हासल की और इसके अंदर फिलोसफी है कि खुदा इतना पाक इतना नेक वो जानता नहीं कि किस तरीके से इनसान को तकलीफ होती है और यह अंत्रोपॉर्फिजम जो फिलोसफी है खुदा अलग अलग चीज़ में शामिल होते है और कई मजब इसलाम के इलावा कोई मजब कहता है कि खुदा एक बार इनसान का रूप हासिल किया कुछ मजब कहते अनेक बार और उनकी लॉजिक है कि खुदा इतना पाक इतना नेक इतना महान उसे पता नहीं इनसान के तकलीफ क्या है इनसान को किस चीज़ का बुरा लगता है इतना नेक कितने पाक, इनसान को दर्द कैसा होता है इनसान को तकलीफ कैसा होती तो ये खुदा जो नेक और पाक है जानने के लिए इनसान की असूल क्या होना चाहिए वो इनसान का रूप धारन करते ये फिलोसोफी है एंथ्रोपोर्ट मॉर्फिस्म की उपर से लगता है बहुत लोजिकल है खुदा इतना नेक, इतना पाक, इतना दयालू वो जानता ने बिचारे इनसानों की क्या तकलीफ है क्या मजबूरी है क्या मुश्किलात है तो इनसान का रूप धारन किया लिखने के लिए क्या इनसान के लिए अच्छा है बुरा है? उपर से देखे तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन टैकिक करेंगे मंतिक से तो एकदमी घलत मिसाल के तोर पे अगर मैंने एक DVD प्लेयर बनाया DVD प्लेयर, क्या मुझे ज़रूर है कि मैं DVD प्लेयर बनू यह जानने के लिए डीवीडी प्लेयर के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है जरूर यह नहीं मैं एक इंस्ट्रेक्शन मैन्यू लिखूंगा के डीवीडी प्लेयर को प्ले करने के लिए डीवीडी दालो प्ले का बटन दबाओ skipping करने के skip का button दबाओ stop करने के stop का button दबाओ पाने में मदारों खराब हो जाएगा उपर से मद बेकों खराब हो जाएगा मुझे DVD player बनने की जरूआब नही rug इसी तरीक़े से खुदा हमारा खालिक है हमारा बनाने वाला है अमारा पीदा करने वाला है उसको इंसान बनने की जरूरत ही नहीं वो क्या करता है? इंस्ट्रक्शन मैन्यूल लिखता है इंसान के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए कैसा अभादत करना चाहिए और इस खुदा का आखरी इंस्ट्रेक्शन मैनियूल है कुरान इस इश्वर इस भगवान इस अल्ला इस खुदा का आखरी इंस्ट्रेक्शन मैनियूल है कुरान इस कुरान मजीद में लिखा है आपके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है किस तरीके से जानवर से अच्छा बर्ताओं करना चे किस तरीके से भाई चारा बढ़ना चे किस तरीके से गरीबों की मदद करना चे सब लिखा है इसमें खुदा को खुद इंसान बनने की जरुवत ने क्योंकि वो हमारा खाले के हमारा मालिके तो इसी लिए ये pantheism philosophy is totally wrong और वेद में किदर नहीं लिखा है आप जाएंगे दूसरी किताबों में लिखा है आप अगर देखेंगे मेरी कसेट Hinduism and Islam पे लेकिन वो किताबे वेद से उची नहीं है वेद में सिर्फ लिखा है तोहित के बारे में एक खुदा के वारे में एक कमसत विप्रा भाहुदा विदान थे खुदा एक है उसको ना मेरादा दे सकते आप लेकिन खुदा एक है उसकी सिफ़त आप बयान कर सकते है और वेख खुदा है ना तस्पतिमास्ती उसका कोई अक्स नहीं है ना कोई picture है ना कोई painting है ना कोई मूर्ती है ना कोई statue है होब दान से दो केस्टिन